नमस्कार बच्चों, पिछले वीडियो में मैं किसी मैट्रिक्स का इनवर्स निकालना सिखा चुका हूं कि कोई भी मैट्रिक्स हो, चाहे वो टू बाई टू की मैट्रिक्स हो या फिर थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स हो, उसका इनवर्स कैसे निकालते हैं। अब हम लोगों को सीखना है एप्लीकेशन ऑफ मैट्रिसेस। इसमें हम लोग उसी इनवर्स का यूज करके किसी दिए गए सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन से एक्स वाई या फिर एक्स वाई एंड जेड की वैल्यू निकालते हैं। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में श्योर सिक्स मार्क्स का पूछा जाता है। तो सभी बच्चों के लिए, चाहे वो यूपी बोर्ड के स्टूडेंट हों, सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट हों या फिर आईएससी बोर्ड के स्टूडेंट हों या किसी अदर स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट हों, अगर उनके कोर्स में ये चैप्टर है तो छह नंबर का एक क्वेश्चन इस चैप्टर से जरूर पूछा जाता है। आपको इस चैप्टर को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है। जब भी हमको सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन मिलता है तो अगर टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन है तो मुझे टू इक्वेशन दी जाएंगी, अगर थ्री वेरिएबल लीनियर इक्वेशन है तो मुझे थ्री इक्वेशंस दी जाएंगी। यानी टू वेरिएबल अगर इक्वेशन है तो वो कुछ ऐसी होंगी, A one X plus B one Y plus C one is equal to zero, A two X plus B two Y plus C two is equal to zero. लेकिन अगर थ्री वेरिएबल लीनियर इक्वेशन है तो ये A one X plus B one Y plus C one Z and plus D one is equal to zero, A two X plus B two Y plus C two Z plus D two is equal to zero, A three X plus B three Y plus C three Z plus D three is equal to zero. आपके कोर्स में इन दोनों वैरायटी की इक्वेशन हो सकती है। इसमें से ये एक्स वाई वेरिएबल हैं और A one B one C one ये कांस्टेंट हैं। यहाँ पे एक्स वाई जेड वेरिएबल हैं और A one B one C one और डी वन ये कांस्टेंट हैं। वो चाहे इस टर्म की इक्वेशन हो, यानी ये टू वेरिएबल इक्वेशन हो या फिर थ्री वेरिएबल इक्वेशन हो, इन दोनों में से कोई भी इक्वेशन हो, इसको हम मैट्रिक्स के फॉर्म में लिख सकते हैं। मैट्रिक्स की फॉर्म होती है A X is equal to B. यहाँ पे ए जो है वो एक्स वाई और जेड यानी जो भी वेरिएबल दिए होते हैं उनका कोफिशिएंट की मैट्रिक्स होती है और x वेरिएबल्स की मैट्रिक्स होती है और ये जो b है वो इक्वेशन के कांस्टेंट की मैट्रिक्स होती है। यानी कि यहाँ पे अगर इस वैरायटी की इक्वेशन है तो यहाँ पे जो a की वैल्यू होगी वो वेरिएबल के कोफिशिएंट्स यानी कि a1, a2, b1, b2 होंगे और x जो होगा वो इसके वेरिएबल यानी x, y होंगे और ये जो b होगा ये कांस्टेंट यानी कि c1 और c2 होंगे। सेम उस डायरेक्शन में यहाँ पे जो ये a है ये वेरिएबल का कोफिशिएंट यानी कि a1, a2, a3, b1, b2, b3, c1, c2, c3 और x की जो वैल्यू होगी यानी वेरिएबल की वो x, y, z है और b, b हमारा कांस्टेंट है d1, d2, d3। इतने में मैंने किया कुछ नहीं है, बस सिर्फ जो इक्वेशन थी उसमें से इसके कोफिशिएंट यानी कि इतने पार्ट के कोफिशिएंट मैंने a में लिख दिए, x y को x में लिख दिया और जो ये कांस्टेंट दिए हुए थे उनको b में लिख दिया। यही काम इधर किया गया है। इतने पार्ट्स के सारे कोफिशिएंट यानी x, y, z के गुणांक मैंने a के साथ लिख दिए, जो x, y, z थे उनको x matrix बना दी और जो कांस्टेंट थे उनको मैंने b के इक्वल में रख दिया है। आप लोग याद रखिएगा, जब आप बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन कर रहे होते हैं तो और कुछ आप करें चाहे ना करें, सिर्फ आपको इक्वेशन से इतने नंबर्स यानी ये तीनों नंबर अलग करके लिख देने से और A x is equal to B लिख देने से ही एक नंबर मिल जाता है। यानी स्टेप मार्किंग होती है, उस स्टेप मार्किंग में सिर्फ इतने पार्ट का ही एक नंबर हो जाता है। तो जितना भी सिस्टम ऑफ इक्वेशन है वो A x is equal to B के फॉर्म में बनाने के बाद ही सॉल्व किया जा सकता है। लेकिन सॉल्व करने से पहले हमको ये पता चल करना होता है कंसिस्टेंसी। आपको इक्वेशन दे देगा और आपसे पूछेगा कि ये कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट, या कभी-कभी नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछ लेता है कि जो इक्वेशन दी गई हैं उनका सॉल्यूशन किस टाइप का है या कितना है। कंसिस्टेंसी या फिर इनकंसिस्टेंसी जानने के लिए ये एक डिफिनीशन लिखी हुई है, a system of equation is said to be consistent if it has more than one solution, otherwise it said inconsistent. यानी कि जो भी आपको सिस्टम ऑफ इक्वेशन दिया जाए उसमें अगर एक आंसर निकल के आता है या फिर एक से ज्यादा आंसर निकल के आता है, मींस कहने का यह है कि उसका आंसर पॉसिबल है, तो फिर वो कंसिस्टेंट, इसको हिंदी में बोलते हैं सुसंगत समीकरण।
और अगर उसका कोई सॉल्यूशन नहीं होता, यानी उसमें आंसर ही नहीं निकलता, तो उसको हम बोलते हैं इनकंसिस्टेंट। हिंदी में इसको बोलते हैं असंगत समीकरण। इस चीज को पता करने के लिए जो मैंने अभी आपको फॉर्मेट बताया था कि कोई भी मैट्रिक्स होगी, कोई भी सिस्टम ऑफ इक्वेशन दिया हुआ होगा, उसको मुझे A x is equal to B के फॉर्म में पहले लिखना होगा, चाहे वो टू वेरिएबल इक्वेशन दिया हो या फिर थ्री वेरिएबल इक्वेशन दिया हो। इतना निकालने के बाद हम उसमें से Determinant कंप्यूट करेंगे, यानी Determinant फाइंड करेंगे। तो सबसे पहला वर्क हमारा क्या होगा, इसके बाद हम इसमें से इसका Determinant सॉल्व कर देते हैं, यानी कि evaluate, evaluate determinant of A. तो जब हम इस Determinant को निकालेंगे तो यहां पे दो आंसर पॉसिबल हैं, या तो Determinant जो है यानी कि determinant A is equal to zero आ जाएगा, और या फिर पॉसिबल है कि determinant A is equal to zero ना आए। ये दोनों कंडीशंस हो सकती है। तो अगर Determinant आपका जीरो नहीं आता है तो हम सीधे रिजल्ट में लिख देंगे यूनिक सॉल्यूशन। यूनिक सॉल्यूशन का मीन्स हो गया कि जो भी सिस्टम ऑफ इक्वेशन है उसमें ओनली वन सॉल्यूशन, यानी सिर्फ एक आंसर पॉसिबल है। मीन्स x की कोई एक वैल्यू होगी, y की कोई एक वैल्यू होगी, और अगर थ्री वेरिएबल है तो z की भी कोई एक वैल्यू होगी, उसके अलावा और दूसरी नहीं होगी। यहां पे आंसर निकला, that means ये सिस्टम जो होगा ये कंसिस्टेंट होगा। इसको हम बोल सकते हैं कंसिस्टेंट सिस्टम ऑफ इक्वेशन, यानी कि सुसंगत समीकरण है। लेकिन अगर Determinant ऑफ ए की वैल्यू जीरो आ जाती है तो फिर मुझे जो ये मैट्रिक्स ए था इसके एडजॉइंट के साथ में इस बी का प्रोडक्ट निकालना पड़ेगा, और जब मैं इसका प्रोडक्ट निकालूंगा इसको इवेल्युएट करना पड़ेगा, यानी कि सबसे पहले मैं एडजॉइंट निकाल लूंगा और उसको इस बी से मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो फिर से यहां पे दो आंसर पॉसिबल हैं। पॉसिबल है कि आपका adjoint A into B is equal to zero हो जाए, और यह भी पॉसिबल है कि adjoint A into B zero ना हो। तो अगर adjoint A into B zero हो जाएगा तो इस कंडीशन में इसको लिख दिया जाता है या बोल दिया जाता है इनफाइनाइट सॉल्यूशन, यानी कि इस इक्वेशन में बहुत सारे आंसर होंगे, चाहे जो कुछ आंसर आए। X की वैल्यू बहुत सारी हो सकती है, y की वैल्यू बहुत सारी हो सकती है, यानी कोई भी वैल्यू रखोगे सब आंसर हो जाएंगे। तो चूंकि आंसर निकला और कंसिस्टेंसी क्या बोलती है, more than one solution, one हो तब भी कांस्टेंट कंसिस्टेंट है और मोर देन हो तब भी कंसिस्टेंट है, तो इसको भी हम बोल सकते हैं कि कंसिस्टेंट सिस्टम ऑफ इक्वेशन। लेकिन अगर एडजॉइंट ऑफ ए और बी का प्रोडक्ट जीरो नहीं आया, इस केस में जो ये इक्वेशन होगी ये कोई आंसर नहीं दे पाएगी, ये नो सॉल्यूशन होगा। और जब उसका आंसर नहीं आएगा तो उस केस में हम इसको बोलेंगे इनकॉन्सिस्टेंट। तो ये कंडीशंस होती हैं किसी भी सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन की कंसिस्टेंसी और इनकॉन्सिस्टेंसी चेक करने का तरीका। ये भी तरीका आपके बुक में नहीं दिया हुआ है, लेकिन एमसीक्यू में पूछा जाता है, आपको क्वेश्चन दे देगा और आपसे पूछेगा कि कौन सी इक्वेशन कंसिस्टेंट है और कौन सी इक्वेशन इनकॉन्सिस्टेंट है। मैंने इसको ग्राफ से समझाने की कोशिश की है। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ में यह भी ध्यान रखिएगा, अगर आप फेसबुक पर इस वीडियो को देख रहे हैं तो तुरंत आप Mathematics Gyan को फॉलो कर लीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो डालूं आपको तुरंत मिल जाए और आपको वीडियो का वेट न करना पड़े। और अगर आप यूट्यूब पे आए हैं, यूट्यूब पे हमारी वीडियो को इस समय देख रहे हैं, तो वहां पे भी आप नीचे रेड वाला बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको कहीं से भी कोई प्रॉब्लम ना आने पाए। जैसे मैं वीडियो डालूं आपको मिल जाएगी। मतलब कहने का यह है, हमारी वीडियो फेसबुक और यूट्यूब दोनों पे पैरेलल चलती है। आप दोनों में से किसी भी प्लेटफॉर्म पर होंगे आपको वीडियो जरूर मिलेगी। लेकिन हमारा रिकमेंडेशन है कि आप यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पर भी फॉलो कर लीजिए, ताकि कभी भी आपको कोई वीडियो मिस ना होने पाए। हमारे इस चैनल पे क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक कंप्लीट मैथमेटिक्स पढ़ाई जाती है। साथ में जितने कंपटीशन एग्जाम हैं जिनमें मैथमेटिक्स पूछी जाती है, चाहे वो यूपी टेट हो, सी टेट हो, जेईई हो, आईआईटी हो, एनडीए हो, टीजीटी, पीजीटी, एसएससी या और भी कोई प्लेटफॉर्म जहां भी मैथ की जरूरत होती है, अगर आप हमारे चैनल पे आए हैं तो फिर सही जगह आए हैं। इसको पॉज करके नोट कर लीजिए, आगे चलते हैं। ये एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, examine the following system of equation for consistency और इनकंसिस्टेंसी। ये तीन इक्वेशंस दी हुई हैं, इनमें आपको ये पता लगाना है कि इनका जो भी सॉल्यूशन होगा या ये जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन दिए हैं ये कंसिस्टेंट हैं या फिर इनकंसिस्टेंट। कंसिस्टेंट का मतलब सुसंगत या संगत समीकरण है या फिर इनकंसिस्टेंट यानी असंगत है। सुसंगत का मतलब उसका सॉल्यूशन निकल सकता है और असंगत का मतलब सॉल्यूशन नहीं निकल सकता है। वैसे नॉर्मल क्लास टेंथ में आप पढ़ के आए हो कि इनके रेशियो को यानी कि इनके कोफिशिएंट के रेशियो से हम पता कर सकते हैं कि वो कैसे हैं, पर वो टू वेरिएबल में पॉसिबल हो सकता है। अगर थ्री वेरिएबल हैं तो आपको इसी तरीके से पता करना पड़ेगा कि वो कंसिस्टेंट हैं या इनकंसिस्टेंट हैं। तो इसको पता करने के लिए सबसे पहले मुझे इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखना पड़ेगा। तो the system of equations can be written as, matrix form क्या है? सबसे पहले सारे कोफिशिएंट की मैट्रिक्स, तो x का कोफिशिएंट वन, y का कोफिशिएंट माइनस वन और z का कोफिशिएंट टू। दूसरी इक्वेशन में थ्री फोर माइनस फाइव और तीसरी इक्वेशन से टू माइनस वन और थ्री, जहां पे कोई भी नंबर ना हो वहां पे वन लिया जाता है। दूसरा x, x का मतलब इनके वेरिएबल्स x y z और इज इक्वल टू में आता है b, b का मतलब इनमें से जो कांस्टेंट यूज किए गए हैं और वो कांस्टेंट हैं सेवन माइनस फाइव और ट्वेल्व। इसको मैं लिख सकता हूं A X is equal to B, where A is equal to है मेरे पास one three two minus one four minus one two minus five three, X is equal to X Y Z and B is equal to seven minus five and twelve. जैसे ही बोर्ड एग्जाम में इक्वेशन से इस फॉर्म में लिखते हैं आप एक नंबर के हकदार हो जाते हैं, यानी स्टेप मार्किंग में इतने का एक नंबर एग्जामिनर को देना पड़ेगा।
इसके बाद अब मुझे कंसिस्टेंसी और इनकंसिस्टेंसी चेक करना है। मैंने आपको क्या बताया, मैं ए का Determinant निकालूंगा, पॉसिबल है कि वो जीरो आए या फिर जीरो ना आए। अगर जीरो आ जाता है तो मुझे आगे फिर से बी के साथ मल्टीप्लाई यानी एडजॉइंट निकालना पड़ेगा और मल्टीप्लाई करके चेक करना पड़ेगा। और अगर वो जीरो नहीं आया तो सीधे यूनिक सॉल्यूशन हो जाएगा, मैं लिख दूंगा कंसिस्टेंट। तो सबसे पहले मैं Determinant निकालता हूं, एंड Determinant ऑफ ए। तो Determinant मेरे पास है one three two minus one four minus one two minus five और थ्री। Determinant सॉल्व करना मैंने आपको सिखाया है, कोई भी रो लीजिए और उसके कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दीजिए। मैं फर्स्ट रो अगर लेता हूं तो फर्स्ट रो का एलिमेंट फर्स्ट है और इसका कोफैक्टर ये चार बचेंगे, तो मैं सीधे ही सॉल्व कर लेता हूं, यानी कि फोर थ्री जा ट्वेल्व और माइनस फाइव और माइनस वन, माइनस फाइव का मल्टीप्लाई फाइव, फिर प्लस सेकेंड एलिमेंट है मेरे पास माइनस वन और इसका कोफिशिएंट, वैसे इस सेकेंड के लिए साइन जो है वो निगेटिव आता है, और इसका कोफैक्टर इसके भी वर्टिकल हॉरिजॉन्टल हटा करके ये फोर एलिमेंट मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो थ्री थ्री जा नाइन, माइनस का साइन लगाइए, टू और माइनस फाइव का मल्टीप्लीकेशन माइनस टेन होता है, माइनस पहले से लगा है, प्लस टेन हो जाएगा, और प्लस थर्ड वाला एलिमेंट है टू, इस टू के लिए भी वर्टिकल हॉरिजॉन्टल हटा दीजिए, तो थ्री और वन माइनस थ्री और माइनस फोर टू जा एट। सॉल्व करिए इसको, तो ट्वेल्व से फाइव सब्ट्रैक्ट हो गया, सेवन बचा, ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, ये हो गया नाइनटीन, और यहाँ पे बचेगा एट और थ्री, एलेवन टू जा ट्वेंटी टू, माइनस का twenty two is equal to twenty six और माइनस का twenty two is equal to four. ये जीरो के इक्वल नहीं आया, तो जीरो के इक्वल नहीं आने का मीन्स हो गया कि ये यूनिक सॉल्यूशन दे रहा है, और अगर ये यूनिक सॉल्यूशन दे रहा है तो फिर ये कंसिस्टेंट है। तो मैं इधर लिख देता हूं, तो मैं यहां पे लिख दूंगा since determinant of A is not equal to zero, so system of equation have unique solution, then it is consistent. तो इस तरीके से किसी भी सिस्टम ऑफ इक्वेशन की कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। लेकिन अभी यहां अगर जीरो आ गया होता तो सिर्फ जीरो देख करके हम इनकंसिस्टेंट नहीं लिखेंगे। अगर जीरो आ जाएगा तो मुझे ये जो ए आया है इसका एडजॉइंट निकालना पड़ेगा, और एडजॉइंट निकालना हम पिछली वीडियो में आपको सिखा चुके हैं। एडजॉइंट निकालने के बाद इस बी से मुझे उसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। फिर अगर वो मल्टीप्लीकेशन जीरो आया तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन होगा, यानी कि कंसिस्टेंट होगा, और अगर जीरो नहीं आया तो नो सॉल्यूशन होगा, यानी इनकंसिस्टेंट होगा। तो ये ध्यान रखिएगा कि आप ये ना सोच लीजिए कि यहां पे इक्वल टू जीरो आ गया तो फिर वो इनकंसिस्टेंट, अक्सर बच्चे यही करते हैं, और जीरो नहीं आया तो कंसिस्टेंट। अगर जीरो आ गया है तो भी मुझे आगे चेक करना पड़ेगा। ये एक एग्जांपल हमारे सामने लिखा है, टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन है, इसमें मैट्रिक्स मेथड का यूज करके इसको सॉल्व करना है, यानी x और y की वैल्यू निकालनी है। तो तरीका मैं अभी बता चुका हूं, जो कंसिस्टेंसी है इनकंसिस्टेंसी पता करने के लिए करते हैं वही काम है। सबसे पहले मुझे इस सिस्टम ऑफ इक्वेशन को मैट्रिक्स फॉर्म में लिखना है। तो the system of equation can be written as, matrix form में क्या होता है कि हम इनके कोफिशिएंट्स यानी फाइव टू और उधर से सेवन थ्री लिख देंगे, फिर वेरिएबल लिख देंगे और इज इक्वल टू कांस्टेंट लिख देंगे। ये मैट्रिक्स फॉर्म हो गई। That is, इसको हम लिख सकते हैं A X is equal to B, where A is equal to है मेरे पास five seven two three, X is equal to है मेरे पास X Y and B is equal to है मेरे पास फोर फाइव। इसके बाद हम ये चेक करेंगे कि ये इन्वर्सिबल है या नहीं, यानी उसका इन्वर्स निकलेगा कि नहीं, और इन्वर्स निकलना डिपेंड करता है इसके Determinant पर। तो यानी इसका मैं Determinant यानी कंसिस्टेंसी मुझे पता करना पड़ेगा, तभी सॉल्व होगा। तो Determinant जब इसका निकालोगे तो ये हो गया फाइव सेवन टू थ्री, सॉल्व कर दीजिए, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और माइनस सेवन टू जा फोर्टीन is equal to one आया, which is not is equal to zero. तो अगर ये जीरो नहीं है तो इसका मतलब इसका इन्वर्स निकल सकता है। तो मैं यहां पे एक लाइन लिख दूंगा, hence A inverse is exist, यानी कि ये पॉसिबल है। या फिर आप लिख सकते हो कि system of equation is consistent.
दोनों एक ही बात है। अब जब पॉसिबल है तो मुझे निकालना है, और निकालने के लिए फिर हमें एडजॉइंट निकालना पड़ेगा, और एडजॉइंट के लिए मुझे इसके कोफैक्टर लिखने पड़ेंगे। तो पहले हम इसके लिखते हैं कोफैक्टर्स। तो cofactors of matrix A, cofactor निकालना सिखा चुका हूं। A one one, first row first column delete कर दीजिए, बचा थ्री, लेकिन वन प्लस वन टू इवन होता है, साइन पॉजिटिव। फिर A one two, one plus two three odd है, साइन निगेटिव। पिछली वीडियो में बहुत विस्तार से समझाया है, अगर नहीं पता तो पिछली वाली वीडियो ध्यान से देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। मैं वहां सिखा चुका हूं कि इनके साथ जो ये नंबर आते हैं रो और कॉलम, इनको ऐड करके हम पता कर लेते हैं कि साइन पॉजिटिव आएगा या निगेटिव। अगर इनका एडिशन इवन आ जाए यानी दो से डिवाइड हो जाए तो साइन पॉजिटिव होता है, और अगर इनका एडिशन ऑड हो जाए यानी दो से डिवाइड ना हो तो साइन निगेटिव होता है। यहां वन प्लस वन दो से डिवाइड हो रहा था तो मैंने पॉजिटिव लिखा, यहां वन प्लस टू थ्री दो से डिवाइड नहीं हो रहा है तो मैंने साइन निगेटिव लिखा। अब वन टू का मतलब फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो इसकी फर्स्ट रो और सेकेंड कॉलम हटा दीजिए, तो फर्स्ट रो ये है और सेकेंड कॉलम ये है, तो हटाने पे बचेगा सेवन, यानी कि ए वन टू का कोफैक्टर हो गया माइनस सेवन। फिर ए टू वन, अब टू और वन को ऐड करोगे थ्री आएगा, ऑड है यानी माइनस में आएगा। अब टू वन का मतलब सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, तो सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम हटा दीजिए, ये टू है मेरे पास। फिर A two two, two plus two four है, पॉजिटिव आएगा, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम हटा दीजिए फाइव, ये मुझे इसके कोफैक्टर मिल चुके हैं। अब इसके बाद मुझे लिखना होगा matrix of cofactors of A, जो मैट्रिक्स मुझे बनके आई है, ये आई है थ्री माइनस का सेवन और माइनस का टू फाइव। अब मैं इससे एडजॉइंट ऑफ ए निकालूंगा, और एडजॉइंट क्या होता है, इसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज, यानी रो को कॉलम बना दीजिए और कॉलम को रो बना दीजिए। तो ये थ्री सेवन माइनस सेवन रो में था, उसको मैंने पहला कॉलम और माइनस टू फाइव को दूसरा कॉलम बना दिया। अब एडजॉइंट ए से मुझे ए इनवर्स पता चलेगा। इसका फार्मूला क्या है, one upon determinant of A into adjoint of A. तो फिर ए इनवर्स Determinant ए की वैल्यू मैंने निकाली है वन, वन अपॉन वन वन ही रहेगा, तो ए इनवर्स की वैल्यू हो गई three minus seven minus two five. अब ए इनवर्स मुझे निकल आया, बट मुझे ए इनवर्स नहीं चाहिए, मुझे एक्स वाई जेड की वैल्यू चाहिए। एक्स वाई है यहां तो दो ही वैल्यू चाहिए। तो आपने पीछे देखा है because A x is equal to B, ये यहां पे लिखा हुआ है। मुझे x चाहिए तो इस a को दूसरी डायरेक्शन में भेज दीजिए, तो x is equal to जब a उस डायरेक्शन में जाएगा तो ये इनवर्स में चेंज हो जाएगा, क्योंकि वन अपॉन ए होगा और वन अपॉन ए को हम a inverse लिख सकते हैं। यहां पे x की वैल्यू तो एक्स वाई है और a inverse हम लोगों ने निकाल रखा है three minus seven minus two and five, और b की वैल्यू आपके क्वेश्चन में दे रखा है, ये देखिए यहां पे फोर एंड फाइव। मीन्स क्या हुआ, अब ये दोनों मल्टीप्लाई में आ गए, इनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो x y is equal to, multiply करना जानते हो, इसका रो और इसका कॉलम एक ही रो है तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, एक ही बार मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो थ्री को फोर से, फोर थ्री जा ट्वेल्व, माइनस टू को फाइव से तो माइनस का टेन, फिर सेकेंड रो का सेवन फोर जा माइनस का ट्वेंटी एट और प्लस फाइव फाइव जा twenty five is equal to result बचेगा टू और यहां पे बचेगा माइनस का थ्री। तो अब ये सिंगल सेम मैट्रिक्स में चेंज हो गई, तो फिर x is equal to two हो गया और y is equal to minus three हो गया, और यही हमारा आंसर है। लेकिन यहां ध्यान रखिएगा, आंसर निकालने के बाद चेक जरूर करिएगा। क्यों? क्योंकि बड़ा क्वेश्चन है, छह नंबर का क्वेश्चन है और आंसर गलत आया तो आपके छह नंबर चले जाएंगे, जरा सी भी गलती छह नंबर चले जाएंगे। चेक कैसे करते हैं? x और y की वैल्यू जो ये दो इक्वेशन दी हैं दोनों में से किसी में रख दीजिए। मैं यहां चेक करके दिखाता हूं। पहली इक्वेशन ये है five x plus two y is equal to four. अब x की जगह मेरे पास टू आया है, five into two plus two into y की जगह पे माइनस थ्री आया है is equal to four. Five two जा ten minus six is equal to four, four is equal to four, दोनों साइड में सेम आ गया, इसका मतलब हमारा रिजल्ट सही है। तो बहुत आसान होता है अगर आपको चीजें पता हैं, यानी एडजॉइंट निकालना पता है, इनवर्स निकालना पता है, प्रोडक्ट निकालना पता है, तो इन तीनों चीजों को मिला करके इसकी इक्वेशन बनती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट और जरूरी चीज है। तो ये टॉपिक, इसके सारे क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, तो आपको बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है। ये टू बाई टू का मैंने करके दिखा दिया, एक एग्जाम्पल में थ्री बाई थ्री का भी करके आपको दिखा देता हूं। ये आपके सामने एक क्वेश्चन और लिखा है, इसमें थ्री वेरिएबल इक्वेशन दी हुई है। इसमें मुझे इसी मैट्रिक्स मेथड का यूज करके एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है। यहां पे भी तरीका सेम है, सबसे पहले इसको हम मैट्रिक्स फॉर्म में लिख देंगे, तो उसके लिए एक लाइन ये लिखनी पड़ती है, the system of equation can be written as. अब इसमें हम एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट लेंगे, तो पहली लाइन में कोफिशिएंट है थ्री, थ्री और टू। दूसरी लाइन में है एक्स का कोई वैल्यू नहीं है वन, वाई की टू है और जेड वाला नंबर ही नहीं है, तो जो नंबर ना हो उसका कोफिशिएंट जीरो। और तीसरी लाइन में है टू, माइनस थ्री और minus one into X, X का मतलब एक्स वाई और Z is equal to constant. Constant मेरे पास है वन फोर फाइव। ये मैट्रिक्स फॉर्म हो गई। ये मैट्रिक्स फॉर्म जो है ये होती है A X is equal to B, where A की जो वैल्यू है इसका कोफिशिएंट यानी कि three one two, three two minus three, two zero और माइनस वन। एक्स की वैल्यू होती है एक्स वाई एंड जेड और बी की वैल्यू वन फोर फाइव। अब मुझे इसको सॉल्व करना है, लेकिन सॉल्व करने से पहले मुझे इसका Determinant निकाल के चेक करना पड़ेगा कि ये इन्वर्सिबल है या नहीं। Three two minus three, two zero minus one. अब Determinant सॉल्व करने में एक नंबर इसका जीरो है, मैं आपको सिखा चुका हूं, जिस लाइन में जीरो आए उसको सॉल्व करना ज्यादा इजी होता है। तो इसकी सेकंड रो में जीरो है तो मैं सेकंड रो के लिए एक्सपेंड कर दूं, तो सेकंड रो के लिए फर्स्ट एलिमेंट तो निगेटिव आ जाएगा, इसका वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल हटाओगे तो ये चार एलिमेंट बचेंगे, इन चारों को मल्टीप्लाई कर लो तो थ्री और माइनस वन का मल्टीप्लाई माइनस थ्री, फिर माइनस माइनस थ्री और टू का मल्टीप्लाई होगा माइनस का सिक्स, माइनस पहले से लगा है तो ये प्लस का सिक्स आ जाएगा। फिर सेकंड एलिमेंट पॉजिटिव होता है, ये मैंने पॉजिटिव ले लिया। अब इसका वर्टिकल हॉरिजॉन्टल हटाओगे तो ये चार बचेंगे, तो थ्री और माइनस वन का मल्टीप्लाई माइनस थ्री और टू और टू का मल्टीप्लाई माइनस का फोर, और तीसरा जीरो है उसे करने की जरूरत ही नहीं है। फर्दर सॉल्व करिए तो यहां पे बचेगा प्लस थ्री, बाहर माइनस लगा है तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। फोर और थ्री सेवन माइनस का और माइनस का सेवन टू जा माइनस का फोर्टीन is equal to ये हो गया माइनस का seventeen, which is not equal to zero. ये जीरो के इक्वल नहीं आया, इसका मतलब hence A inverse is exist, यानी कि ए इनवर्स पॉसिबल है। तो अगर पॉसिबल है तो मुझे निकालना है, और उसको निकालने के लिए मुझे इसके कोफैक्टर पता करने पड़ेंगे। तो मैं अब इधर करता हूं कोफैक्टर्स of matrix A. तो जब कोफैक्टर लोगे तो सबसे पहले A one one, A one one, one plus one two, even है प्लस में आएगा। ए वन वन का मतलब फर्स्ट एलिमेंट। अब इसका वर्टिकल और हॉरिजेंटल हटा दो, जो चार बचे उनको मल्टीप्लाई कर लो। तो टू और माइनस वन का multiply minus two, minus minus three और जीरो का मल्टीप्लाई जीरो, फाइनली आया माइनस टू। फिर A one two, A one two one plus two three, odd है यानी कि साइन नेगेटिव आएगा, पहले से लगा लीजिए। वन टू का मतलब ये एलिमेंट, तो इसका वर्टिकल और हॉरिजेंटल हटा दो, ये चार बचे, तो वन और माइनस वन का मल्टीप्लाई माइनस वन और टू और जीरो का मल्टीप्लाई जीरो, तो ये मेरे पास माइनस वन और माइनस प्लस वन हो जाएगा। फिर A one three, one plus three four, फिर से पॉजिटिव आ गया, तो वन थ्री के लिए वर्टिकल हॉरिजेंटल हटाओ तो ये चार बचे, वन और माइनस थ्री से माइनस थ्री और माइनस फोर, तो यहां पे बचेगा minus three and minus four is equal to minus seven. ये फर्स्ट रो के निकल आए। फिर second row A two one, तो टू और वन थ्री ऑड है, माइनस में बचेगा, यानी इस थ्री के लिए इसका वर्टिकल हॉरिजेंटल हटाओगे तो ये चार बचेंगे, मल्टीप्लाई करो तो थ्री माइनस वन से माइनस थ्री और यहां पे बचेगा माइनस का सिक्स, तो माइनस थ्री और माइनस अपने आप लगता है, तो फिर माइनस सिक्स करोगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये रिजल्ट मुझे मिलेगा माइनस का थ्री। फिर A two two, two plus two four, positive आएगा यानी सेकंड, इसका वर्टिकल हॉरिजेंटल हटाओगे तो ये कॉर्नर बचेंगे, तो माइनस थ्री और माइनस फोर, माइनस थ्री और minus four is equal to minus seven. फिर ए टू थ्री फिर से नेगेटिव बचेगा, इसके लिए वर्टिकल हॉरिजेंटल हटाओ तो ये फोर बचे, तो माइनस नाइन और माइनस का सिक्स, माइनस का नाइन और माइनस का सिक्स, ये मेरे पास बचा प्लस का फिफ्टीन, ये सेकंड एलिमेंट हो गया। अब थर्ड रो के लिए ए थ्री वन, तो थ्री और वन फोर फिर से पॉजिटिव आएगा, तो इस टू का वर्टिकल हॉरिजेंटल हटाओ तो ये चार बचे, थ्री जीरो में जीरो और माइनस टू टू जा फोर यानी कि minus four. A three two इसका नेगेटिव बचेगा, वर्टिकल हॉरिजेंटल हटाओ तो ये चार हुए, तो जीरो और माइनस टू, तो ये बचा जीरो और minus two is equal to plus का टू। फिर ए थ्री थ्री फिर से पॉजिटिव आएगा, वर्टिकल हॉरिजेंटल हटा दोगे तो थ्री टू जा सिक्स माइनस थ्री यानी कि केवल थ्री। ये सारे के सारे मुझे कोफैक्टर निकल चुके हैं। अब मैं लिखूंगा matrix of Cofactors of A. तो ए के कोफैक्टर की मैट्रिक्स मेरे पास क्या आई, minus two one minus seven. दूसरी रो मेरे पास आई है minus three minus seven fifteen. तीसरी रो मेरे पास आई है माइनस फोर टू और थ्री। ये मैट्रिक्स हुई कोफैक्टर की। लेकिन मुझे एडजॉइंट लेना है तो एडजॉइंट ऑफ ए इसका ट्रांसपोज हो जाएगा, तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम बन जाएगी, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम बन जाएगी, थर्ड रो थर्ड कॉलम बन जाएगी। अब जैसे ही मैंने इसका एडजॉइंट निकाला, अब मैं इसका इनवर्स निकाल सकता हूं। तो ए इनवर्स होता है one upon determinant of A into adjoint A. Determinant of A ये आपने निकाल रखा है minus one, one upon minus का सेवनटीन, और एडजॉइंट ए ऊपर आपके लिखा हुआ है minus two one minus seven minus three minus seven fifteen minus four two and three. अब मुझे ए इनवर्स निकल चुका, लेकिन मुझे एक्स वाई जेड पता करना है। तो आपको पता है कि A X is equal to B है, this implies X is equal to इस ए को उधर भेजो तो ये ए इनवर्स बी हो जाता है। वैल्यू पुट कर दो, एक्स की वैल्यू है एक्स वाई जेड और ए इनवर्स की वैल्यू आई है minus one upon seventeen minus two one minus seven minus three minus seven fifteen minus four two three, और बी की वैल्यू है मेरे पास वन फोर फाइव, और मल्टीप्लाई करना आप जानते हो। तो मल्टीप्लाई अगर मैं इसको करता हूं X Y Z minus one upon seventeen first row first column से मल्टीप्लाई होता है, तो इसकी फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम से करोगे तो माइनस टू का वन से माइनस टू, माइनस थ्री का फोर से माइनस ट्वेल्व, माइनस फोर का फाइव से माइनस का ट्वेंटी। फिर सेकेंड रो का कॉलम से वन और वन का वन, माइनस सेवन का फोर से माइनस ट्वेंटी एट और टू का फाइव से टेन। फिर थर्ड का फर्स्ट से माइनस सेवन का वन से माइनस का सेवन, फिफ्टीन का फोर से सिक्सटी और थ्री का फाइव से फिफ्टीन। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, तो माइनस का वन अपॉन सेवेंटीन जब सॉल्व करोगे तो पहले में सारे निगेटिव हैं, ऐड हो जाएंगे, तो ये हो गया दो एक तीन और एक चार, माइनस का थर्टी फोर। दूसरे वाला कॉलम में टेन और वन एलेवन प्लस माइनस सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो ये बचेगा माइनस का सेवनटीन। और तीसरे कॉलम में ये बचा मेरे पास एट और सिक्स, सिक्सटी एट।
बाहर माइनस वन अपॉन सेवेंटीन का प्रोडक्ट है तो इससे उसके अंदर मल्टीप्लाई करो तो क्या होगा, माइनस होने की वजह से सबके साइन बदल जाएंगे और सेवनटीन से डिवाइड होगा, तो सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, सेवनटीन वन जा और ये माइनस का फोर। अब ये आपकी matrix three by one three by one में चेंज हो गई, तो फिर एक्स वाई जेड इक्वल हो गया। तो मैं लिख सकता हूं x is equal to two, y is equal to one and z is equal to minus four, और यही हमारा आंसर हो गया। लेकिन फिर कह रहा हूं आंसर बगैर चेक किए मत मानिएगा, यानी इस आंसर को इनमें से किसी में भी रख करके चेक कर लीजिए, तब जाके फाइनल रिजल्ट लिखिएगा, ताकि आपका आंसर यानी छह नंबर का क्वेश्चन बर्बाद न होने पाए। और चीज ध्यान रखिएगा, कई बार ऐसा होगा कि क्वेश्चन में आपको ए पहले दे देगा, यानी इसकी वैल्यू लिख देगा कि if A is equal to this, फिर आगे बोलेगा find A inverse, then using A inverse find या solve the system of equation. यानी जब ए दे देगा तो पहले आपको उसका इनवर्स निकालना पड़ेगा, ये सब काम बाद का हो जाएगा। सबसे पहले अगर ए दिया है तो इनवर्स निकालना पिछले वाली वीडियो में सिखाया, वैसे यहां भी मैंने सिखाया है, सारा यही काम किया गया है। तो सबसे पहले आप इनवर्स निकाल करके यहां पहुंच जाइएगा। फिर ये जो बीच की दो लाइनें हैं, ये तीन लाइनें, इन तीन लाइनों को इनवर्स निकालने के बाद रखिएगा। तो इन इन तीन लाइनों को जब इनवर्स निकालने के बाद रखेंगे तो आप सीधे यहां पे पहुंच जाएंगे कि A is equal to X is equal to B is equal to, इसके बाद आपकी यहां से क्वेश्चन आ जाएगा। यानी कि पहले इतना सॉल्व कर लोगे, फिर इसके बाद में यानी इन दोनों लाइनों के बीच में ये तीन लाइनें आ जाएंगी अगर ए की वैल्यू पहले दी होगी। बहुत आसान सा प्रोसेस होता है, कोई बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। वैसे भी आपको जब मैं इस चैप्टर की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बनाऊंगा तो ऐसी ऐसे क्वेश्चन पे वीडियो बनाऊंगा जिनके बोर्ड की एग्जाम में 50-50% आने के चांस होंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें, और अगर फेसबुक पर हैं तो फॉलो कर लीजिए, ताकि आपको जो आगे आने वाली वीडियो हैं वो मिस आपसे नहीं होने पाए। आज की वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्दी किसी नए टॉपिक और नए वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार, और आप देखते रहिए Mathematics Gyan.